Vastu Shastra में आज हम बात करेंगे घर में फिनिक्स पक्षी के बारे में। वैसे तो घर में किसी भी पक्षी की तस्वीर या मूर्ति लगा सकते हैं, लेकिन अगर फिनिक्स पक्षी की तस्वीर हो तो और भी अच्छा है। फिनिक्स पक्षी सफलता प्रदान करने वाला, ऊर्जा, प्रसिद्धि और विकास का प्रतिनिधित्व करता है। इस पक्षी की तस्वीर आप घर के या इसकी मूर्ति घर के दक्षिणी भाग में रखने से सफलता के रास्ते में आ रही कठिनाइयों से बाहर निकलने में आसानी होती है। देखो, कुछ थ्योरीज मानती हैं कि इसको पूर्व दिशा में रखना चाहिए, लेकिन पूर्व दिशा फिनिक्स पक्षी के लिए से बेहतर है दक्षिण। रीज़न देयर बाई, देखो पूर्व दिशा से सूर्य निकलता है, सूर्य अग्नि है, लेकिन दक्षिण विशुद्ध अग्नि है। फिनिक्स पक्षी अग्नि से ही पैदा होता है और ये स्वयं ही आग में नष्ट हो जाता है, मतलब खुद ही वो फायर हो जाता है। अब फिनिक्स पक्षी एक काल्पनिक पक्षी है जिसके बारे में कल्पना की गई कि राख से उत्पन्न होता, आग से पैदा होता है और ये आग में खुद ही ज्वालाओं में भड़क के अपने फिर राख बन जाता है, फिर उससे पैदा होता है। इस तरीके की एक परिकल्पना एक फिनिक्स पक्षी की गई। तो ये घर के दक्षिण दिशा में लगाने से व्यक्ति को लक्ष्य प्राप्त करने में सहायता देता है, सकारात्मक ऊर्जा मिलती है और इससे उस व्यक्ति में अपने काम के प्रति नई उमंग, एक नई आशा जाती है। मैं आपको एक बार फिर दोहरा दूं, वास्तव में फिनिक्स कोई पक्षी नहीं है, ये एक कल्पनाकृति है जिसे सफलता का एक रूप माना जाता है, इसे कीर्ति का एक रूप माना जाता है, इससे आपका यश बढ़ता है। Vastu Shastra में ये भी चर्चा में ये थी चर्चा फिनिक्स पक्षी के बारे में। उम्मीद है कि आप इन vastu tips को अपनाकर अपने घर में सकारात्मकता को प्रिवेल करने देंगे, समावेश करेंगे, सकारात्मकता को बढ़ाएंगे।
अब आप बड़ी आसानी से IndiaTV देख सकते हैं और इसके लिए आपको IndiaTV ऐप डाउनलोड करना होगा। प्ले स्टोर या ऐप स्टोर में जाएं, IndiaTV ऐप सर्च करें और इसे डाउनलोड करें। IndiaTV हर जगह हर वक्त।